नमस्कार साथियों, मैं अभिषेक उर्फ अबू आपका प्यारा भूटानी सर आपके साथ मौजूद हूं। एक अच्छे से छोटा सा एक टॉपिक है आपका जो आपके एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, चाहे कोई भी आप परीक्षा दें वहां पर आपसे ये टॉपिक पूछ ही लिया जाता है। रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द। दो तीन मिनट में इसका टंटा बच्चा हम लोग आपसे का हमेशा के लिए खत्म कर देंगे। एक ही बार में आप समझ जाएंगे कि ये इसको कैसे पहचानेंगे, कभी भी पहचानने के लिए आए। होता क्या है आपका, तो आपसे कई बार वो नाम बदल देता है, कई बार कहता है व्युत्पत्ति के आधार पर, कई बार कह देता है रचना के आधार पर, कई बार कह देता है बनावट के आधार पर। तो चाहे वो आपसे कहे रचना के आधार पर, चाहे वो आपसे कहे बनावट के आधार पर, और चाहे वो आपसे कहे व्युत्पत्ति के आधार पर, तो आप कह देंगे कि इसके भेद होते हैं तीन। अगर वो कहे कौन कौन से, तो तीनों के नाम बता देंगे आप। पहला आपका हो जाता है रूढ़ शब्द, पहला आपका हो जाता है रूढ़ शब्द, दूसरा आपका हो जाता है यौगिक शब्द, और तीसरा आपका हो जाता है योग रूढ़ शब्द। तीसरा आपका हो जाता है योग रूढ़ शब्द। अब समस्या आती है कई बार पहचानने में, तो कुछ भी नहीं करना है, बहुत आसान से आपको बता दूं, कुछ नहीं करना है। सिर्फ आप ये देखें कोई भी शब्द हो, जैसे ही आप उसको तोड़ें तो एक चीज आप देखें कि क्या उसके सार्थक खंड हो रहे हैं या नहीं, या नहीं। सार्थक खंड अगर नहीं हो रहे होंगे तो वो रूढ़ शब्द हो जाएगा। कोई भी शब्द आप उठा लो, जैसे मैं ये कह दूं कलम, बच्चा ये जो कलम शब्द है जरा देखो, इसके अगर आप खंड करोगे, एक तो खंड होगा का धन ला धन म, क्या इनका कोई अर्थ है? कोई अर्थ नहीं है। दूसरा अर्थ आपका हो जाएगा कल धन म, तो कल का तो अर्थ है पर माँ का तो कोई भी अर्थ नहीं है। एक और आपका उसका खंड हो जाएगा का धन मल, तो मल का भी अर्थ है पर का तो कोई अर्थ नहीं है। यानी कि इस शब्द के सार्थक खंड नहीं हो सके, हमने खंड तो किए पर उनके अपने कोई अर्थ नहीं है। तो बस यही सारे शब्द आपके कहलाएंगे आपके रूढ़ शब्द। एग्जाम्पल में आप कई सारे शब्दों को रख सकते हैं। पशु शब्द के भी सार्थक खंड नहीं, नहीं हुए तो रूढ़ शब्द। जैसे मैंने कमल कहा आपसे तो कमल के भी नहीं होंगे और कलम के भी नहीं होंगे। जैसे आप लोग पंखा वंखा कहते हैं तो पंखा भी। अपने आसपास देखिए कौन कौन से शब्द हैं, उनके खंड करने का प्रयास कीजिए कि क्या उसके खंड आप कर, जैसे झंडा शब्द मुझे दिख रहा है तो झंडा शब्द में जरा इसके भी सार्थक खंड नहीं हो पाएंगे। तो वह शब्द जिनके सार्थक खंड नहीं हो सके वो सारे के सारे आपके शब्द कहलाएंगे रूढ़ शब्द। बस बात खत्म। कोई भी शब्द आप ले लो, कुर्सी ले लो आप, कुर्सी शब्द के भी सार्थक खंड नहीं हो पाएंगे, मेज के भी सार्थक खंड नहीं हो पाएंगे। तो बस कोई भी शब्द आप ले लें, छत ले लें आप, छत के भी सार्थक खंड आपके नहीं हो पाएंगे। तो कोई भी शब्द आप ले लो, बस खंड अगर करें दोनों के अर्थ नहीं निकल रहे हैं तो वो आपका रूढ़ शब्द कहलाएगा। यौगिक की बात करें तो यह भी बेहद आसान, दो से मिलकर बना हो, दो से मिलकर बना हो और दोनों ही कैसे हो, सार्थक शब्द हो। दोनों ही कैसे हो तो सार्थक शब्द हो, <laughs> मतलब उनका अपना कोई अर्थ हो। एग्जाम्पल में आपसे मैं कह दूं तो आप कह सकते हो विद्यालय कह दो आप, विद्या और आलय, तो दोनों के अपने अर्थ हैं, विद्या का भी अर्थ है, आलय का भी अर्थ है, तो विद्यालय आपका हो जाएगा यो, आपका यौगिक शब्द। अनाथालय, तो अनाथ शब्द का भी अर्थ है, आलय का भी अर्थ है। आप किसको विश्रामालय भी कह सकते हैं, अर्थात कि वह आलय या वह घर जहां पर विश्राम किया जाए। आप इसको वृद्धाश्रम भी कह सकते हैं, अर्थात कि जहां पर वृद्ध रहते हैं। तो दो शब्दों से मिला, दोनों ही सार्थक शब्द, वृद्ध भी सार्थक, आश्रम भी सार्थक, विद्या भी सार्थक, आलय भी सार्थक, अनाथ भी सार्थक, आलय भी सार्थक। तो ये आपके हो गए यौगिक शब्द। और योग रूढ़ में बच्चा आप समझो दो से मिलके बने पर किसी एक के लिए फिक्स हो गए, वो आपके कहलाएंगे योग रूढ़ शब्द। जैसे मैं आपसे कह दूं दशानन, तो दशानन जो शब्द है ये दो शब्दों से मिलकर तो बना है, दस और आनन। दस का मतलब संख्या, आनन का मतलब सिर, तो जिसके दस सिर हैं। परंतु ये बताओ कि ये क्या आप किसी को भी दशानन कह दोगे? ये तो आप उसे कहोगे जिसका अर्थ एक विशेष व्यक्ति या वस्तु के लिए रूढ़ या फिक्स हो गया, उसे आप कहते हैं दशानन। जैसे रावण को आप कहते हो दशानन। आप लगा लो अपने दस सिर और मोहल्ले में घूमो कि मैं दशानन हूं, कोई मानेगा? थप्पड़ देगा एकदम से। अगर आप बच्चे कह दो जैसे किसी का पेट निकल आए, तो उधर का मतलब होता है पेट, और पेट अगर लंबा हो गया तो शब्द बनता है लंबोदर। लाला जी घूमते तो मोहल्ले में, तो लंबोदर, क्या उनको लंबोदर कहोगे? नहीं कहोगे। लंबोदर तो गणेश के लिए फिक्स हो गया, क्लियर? तो लंबोदर तो गणेश के लिए फिक्स हो गया। पीतांबर, तो बच्चा पीतांबर की अगर हम बात करें तो पीले वस्त्र, अब मैं पीले कपड़े पहन लूं अगर, तो क्या मैं पीतांबर कहलाऊंगा? आप पीले कपड़े पहने, आप कहो मैं पीतांबर हूं, नहीं, पीतांबर शब्द तो एक विशेष व्यक्ति के लिए रूढ़ हो गया है, फिक्स हो गया है। तो दशानन है, या फिर आप एक समझ सकते हैं कि जितने भी भगवानों के नाम आते हैं ना, वो सारे आपके लगभग योग रूढ़ शब्दों में आते हैं। आप कह सकते हैं नीलकंठ, तो नील माने नीला, कंठ माने गला। आप ले आओ बाजार से पांच रुपए की नील और पोतलो गले में और कहो मैं नीलकंठ हूं, कोई मानेगा? नहीं मानेगा। मैंने कहा ना कि मोहल्ले वाले थपड़िया देंगे आपको। तो बच्चा आप थोड़ी नीलकंठ कहलाओगे कि वो तो शंकर के लिए फिक्स हो गया। तो ऐसे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हैं पर किसी एक विशेष के लिए रूढ़ या फिक्स हो गए, वो कहलाते हैं आपके योग रूढ़ शब्द। जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हैं पर सार्थक हो, वो कहलाते हैं यौगिक शब्द। वह शब्द जिसके सार्थक खंड हो ही ना सके, वो आपके कहलाते हैं आपके रूढ़ शब्द। जैसे मैं कह दूं शब्द, ये शब्द भी कैसा शब्द है? ये भी आपका रूढ़ शब्द है, क्योंकि शब्द के सार्थक खंड नहीं हो सकते। मैं कहूं खंड, ये कैसा शब्द है? तो खंड भी आपका योग रूढ़ शब्द है, क्योंकि इसके भी सार्थक खंड नहीं हो सकते। तो इसी प्रकार की जो और क्लासेस के लिए बच्चे आप exampur का ऑफिशियल ऐप जरूर डाउनलोड करें। और मेरी क्लास हो रही है रोज शाम को एसएससी एग्जाम बाई exampur पर, रोज शाम को चार बजे। वहां पर बच्चे मैं आपको रोज आपके लिए अच्छे अच्छे प्रश्न जो हैं वो लेकर आता रहता हूं, तो उस क्लासों में आप अवश्य जुड़िए। और बाकी अगर आपने अभी तक भी exampur का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें और exampur का official application Google Play Store से अवश्य डाउनलोड करें। तो मिलते हैं क्लासेस में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, जय हिंद, जय exampur, कर विजय exampur.